अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में अब महज एक साल का समय बचा है। भारतीय जनता पार्टी, Congress समेत तमाम दलों ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। हाल के समय में सामने आए विभिन्न सर्वे से साफ है कि भाजपा को अभी भी भारी बढ़त हासिल है। वह तीसरी बार सत्ता में आ सकती है, लेकिन एक तरीका है जिसे अपनाकर विपक्ष बहुमत के आंकड़े को हासिल कर सकता है। हालाँकि यह बहुत ही मुश्किल और लगभग असंभव है। दरअसल चुनाव पर करीब से नजर रखने वाली संस्था सीएसडीएस के आंकड़े के मुताबिक यदि भाजपा को छोड़कर सभी अन्य दल एक साथ चुनाव लड़ें तो इन दलों को अगले लोकसभा चुनाव में आसानी से बहुमत मिल सकता है। सीएसडीएस ने यह आंकड़ा पिछले साल तमाम दलों को मिले वोटों और सीटों के आधार पर निकाला है। सीएसडीएस के आंकड़े के हवाले से बताया जा रहा है कि अगर भाजपा को छोड़कर सारी पार्टियाँ एक साथ चुनाव लड़ती हैं तो BJP को 235 से 240 सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है, जबकि विपक्ष को 300 से 305 सीटें मिल सकती हैं। गौरतलब है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में BJP को 303 सीटें और विपक्षी दलों को 236 सीटें हासिल हुई थी। सीएसडीएस ने पिछले लोकसभा चुनाव में मिले BJP और उसके अलावा बाकी दलों के वोट प्रतिशत के हिसाब से यह आंकड़ा निकाला है। वहीं आगामी आम चुनाव में BJP के वोटों में एक प्रतिशत का घटाव हो जाता है तो सीटों का आंकड़ा कम होकर 225 से 230 पहुँच सकता है, जबकि विपक्ष के लिए यह आंकड़ा 310 से 325 हो जाएगा। वहीं अगर दो प्रतिशत वोट BJP के कम हो जाते हैं तो वो यह सीटों की जो संख्या है वो कम होकर 210 से 215 रह जाएँगी, जबकि विपक्ष के पास सीटों का आंकड़ा 325 से 330 हो सकता है। लेकिन यह तभी होगा जब सभी दूसरी पार्टियाँ एक साथ आए और चुनाव लड़ें। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि यदि विपक्ष का पांच प्रतिशत वोट किसी दूसरी पार्टी को चला जाता है तो भी BJP की सीटें दो सौ बयालीस से दो सौ सैंतालीस हो जाएँगी और विपक्ष को 290 से दो सौ पंचानवे सीटें मिल सकती हैं। 2019 में मिले वोटों में अगर विपक्ष के खाते में 10 प्रतिशत वोट चला जाता है तो फिर BJP को 272 से 277 सीटें आ सकती हैं, जबकि विपक्ष के पास दो से दो सौ अड़सठ सीटें रहेंगी। इन आंकड़ों के बाद जो चुनावी विश्लेषक है वो साफ बता रहे हैं कि BJP को चुनावी चुनौती देना है तो गैर BJP दलों को एकजुट होकर मैदान में आना होगा, तभी लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को चुनौती दी जा सकती है। JTN news bureau, New Delhi.